नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के इस यूट्यूब सेशन में, जहां हम रीजनिंग के क्वेश्चन करने वाले हैं। और रीजनिंग का ये सेट फाइव है, सुबह ग्यारह बजे वाली क्लास यानी कि फाइटर क्लास, और फाइटर सीरीज़ का ये पांचवा सेट है और चार सेट इससे पहले हो चुके हैं। और शुरुआत करने से पहले एक बात बोलूँगा, उन चार सेट में दो बार मैं ये सुन चुका हूँ कि ये क्वेश्चन टफ है और एक बार सुन चुका हूँ ये क्वेश्चन ईजी है, ये DSSSB के पार्ट नहीं है। टफ वाले में भी बोला कि ऐसे क्वेश्चन DSSSB में नहीं आते, ईजी में भी बोला ऐसे नहीं आते। पर मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ कि एक एक क्वेश्चन यहाँ पे DSSSB का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और हर सेट को मैं बता सकता हूँ कौन से एग्जाम से लिया गया है। जैसे आज की अगर बात करूँ तो असिस्टेंट ग्रेड टू 26 फरवरी 2022 को कंडक्ट करवाया गया था शिफ्ट वन में, उसका ये सेट लिया गया। उसके पहले 20 क्वेश्चन लिए गए, कल वाली क्लास में बाकी के 20 क्वेश्चन लेंगे। तो होता क्या है ना, जनरली आप देखोगे तो एग्जाम अगर जिस क्वेश्चन जिस पेपर में 40 क्वेश्चन आते हैं रीजनिंग के, तो उसका जो पहला सेट होता है वो थोड़ा सा, पहले 20 क्वेश्चन होते हैं वो थोड़े अलग तरीके के होते हैं, बाद वाले 20 होते हैं वो थोड़े अलग होते हैं, उसमें आपके पेपर कटिंग हो गया, वेन डायग्राम वाले क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं। तो अब पहला सेट देखोगे, पहले 20 क्वेश्चन देखोगे तो लगेगा कि ये टफ है, बाद वाले 20 देखोगे लगेगा ईजी है। तो वो मिक्स करके नहीं ला रहा, मैं पूरा का पूरा सेट उठा रहा हूँ। तो आप इस बात की निश्चिंत, इस बात की चिंता बिल्कुल छोड़ दीजिए, निश्चिंत हो जाइए कि आपके कहीं से अलग से कोई क्वेश्चन है, ये सारे DSSSB के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। और मेरे लिए तो खुशी की बात यह है कि आप ऐसा सोच रहे हैं कि यहाँ पे टफ क्वेश्चन भी करवाए जा रहे हैं, इजी भी करवाए जा रहे हैं, तो एक पूरा कंप्लीट बैलेंस है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारी प्रैक्टिस आपको यहीं हो जाएगी, इस फाइटर सीरीज में ही हो जाएगी। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। आप लोग भी अपनी नोटबुक और पेन उठा लीजिए, एक एक क्वेश्चन को साथ साथ सॉल्व करते चलेगा। हिंदी इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन आप लोगों को मिलेंगे। Let's do it together, everyone should be focused and alert. चलिए पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है और हमारा क्वेश्चन बहुत ही प्यारा सर्कुलर अरेंजमेंट का क्वेश्चन है, यानी कि सीटिंग अरेंजमेंट का है, जिसमें सर्कुलर टेबल है और सर्कुलर टेबल में बोला गया है कि पांच विद्यार्थी हैं, ए जे के एल और एम, जो कि सर्कुलर टेबल में बैठे हुए हैं सेंटर की तरफ फेस करते हुए, और ये आपका पांचवा, जिसमें बोला गया J is immediate left of A, J जो है वो इमीडिएट लेफ्ट पे है किसके, ए के, ठीक लेफ्ट पे है, ठीक बाईं ओर बैठा हुआ है। M is second to right of A, M जो है second to right of A में बैठा हुआ है, यानी एम के दाईं और दूसरे स्थान पर बैठा हुआ है। ठीक है, पहले पर नहीं, बीच में एक आएगा फिर उसके बाद अगला जो आएगा वहां एम बैठा होगा। L is second to left of K, L जो है वो second to left of K है। अगेन यहां पे भी क्या बात है, के के बाईं और दूसरे स्थान पर, के से एक बाईं ओर की तरफ चला, पहला छोड़ा, दूसरे स्थान पर एल बैठा हुआ है। अब हमें यहाँ पे पांचों लोगों की अरेंजमेंट मिल गई है, कुछ ना कुछ कंडीशन मिल गई है। तो सबसे पहले हम बिठाना शुरू कर देते हैं।
शुरुआत कर देते हैं हम ए से। ए को आप कहीं पे भी रख सकते हो, मान लो हमने यहाँ पे रख दिया ए को। ए के ठीक लेफ्ट में कौन बैठा हुआ है? जे बैठा हुआ है। और ए के ठीक राइट साइड में सेकंड पे एक छोड़ के और फिर सेकंड पे कौन बैठा हुआ है? एम बैठा हुआ है। अब हमारे पास दो पोजीशन बच गई हैं, दो पोजीशन बच गई हैं और दो ही स्टूडेंट बच गए हैं। और एल और के को कहाँ बिठाए? तो मान लीजिए मैं के को यहाँ बिठा देता हूँ, एक बार के को यहाँ बिठा दिया, के से सेकंड लेफ्ट पे जाना है तो ये पहला लेफ्ट और ये दूसरा लेफ्ट, तो यहाँ पे तो ऑलरेडी जे है, यहाँ पे इसका मतलब के यहाँ नहीं बैठ सकता है, के यहाँ नहीं बैठ सकता है। तो के के लिए हमारे पास दूसरी पोजीशन आ जाती है यहाँ पे। देखो मैं हर बार आप लोगों को ना जो नहीं हो सकता वो बिठा के दिखाऊंगा, पर आपको अपना माइंडसेट इस तरीके से तैयार करना है कि आप दिमाग में ही देख लो कि अगर के को यहाँ पे रखूंगा तो यहाँ पे नहीं आ पाएगा। आपको नोटबुक में लिख के नहीं देखना है बार बार, मेरे को तो समझाना है आप लोगों को, इसलिए मैं लिखूंगा, आपको नहीं लिखना है, आपको टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है। तो यहाँ पे आ जाएगा के, और के का सेकंड लेफ्ट, पहला लेफ्ट एम, सेकंड लेफ्ट यहाँ पे आ जाएगा एल। अरेंजमेंट पूरी, क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन क्या पूछा गया, while counting toward left of J, J से लेफ्ट की तरफ, जे से हमें बाईं ओर चलना है। जे का लेफ्ट कौन सा है? ये है लेफ्ट, और ये क्या है? राइट, ये राइट है, ये लेफ्ट है, तो ये है लेफ्ट। जे से लेफ्ट की ओर चलते हुए हमें देखना है एल और जे के बीच में कितने लोग बैठे हुए हैं। लेफ्ट की तरफ चले भाई, एक लोग, पहला पर्सन बैठा है के, दूसरा पर्सन बैठा है एम, फिर आ गया एल, तो यानी कि जे और एल में लेफ्ट की तरफ से चलते हुए कितने बैठे हैं? दो लोग बैठे हैं। ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं। दुर्गा का कोड हमें दे रखा है D U R G A, Durga का कोड दे रखा है हमें R X I L U, यानी कि four twenty one eighteen seven one, eighteen twenty four nine twelve and twenty one. चार से अट्ठारह तक जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा। इक्कीस से चौबीस, चार से अठारह चलो चौदह प्लस हो रहे हैं, इक्कीस से चौबीस तीन ही प्लस हो रहे हैं, डायरेक्ट तो नहीं चल रहा है ये। फिर क्या हो रहा है, चार से इक्कीस तक जा रहे हैं, रिवर्स में देखा चार से इक्कीस ये भी बहुत ज़्यादा हो रहा है, इक्कीस से बारह ये तो माइनस में हो रहा है, अट्ठारह से नौ, जैसे ही हमने देखा कि इक्कीस से अगर बारह की तरफ जाना है तो मुझे करना पड़ा माइनस नौ, अट्ठारह से नौ की तरफ का आना है तो भी माइनस नौ, तो क्या मैं चार से इक्कीस की तरफ जाऊंगा तब मैं अगर पीछे चलूंगा तो भी तो मुझे माइनस नौ ही करना पड़ेगा। इसका मतलब ये रिवर्स ऑर्डर चल रहा है बट माइनस नाइन होते हुए। अब यहाँ पे सेवन से अगर मैं माइनस नाइन करूंगा तो हमें मिलेगा ट्वेंटी फोर। कैसे, सात में से सात जाएंगे तो छब्बीस आ जाएगा, छब्बीस में दो घटाएंगे यानी कि चौबीस मिलेगा।
एक से मैं माइनस नौ करूंगा तो हमें मिलेंगे अट्ठारह, तो रिवर्स चल रहा है और माइनस नौ हो रहा है, तो T O A D Y का क्या कोड हो जाएगा, यानी कि बीस पंद्रह एक चार पच्चीस। बीस में से नौ माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, बीस में से नौ माइनस करें तो भाई आ जाएगा ग्यारह। बीस में से नौ माइनस करें तो हमारे पास आ जाएगा ग्यारह। ग्यारह का मतलब होता है के, तो यानी कि ऑप्शन नंबर डी जिसमें एंड में एफ है वो तो हो गया रिजेक्ट, और ऑप्शन नंबर ए जिसमें एंड में एफ है वो भी हो गया रिजेक्ट। अब देखो पी आर यू एफ के और पी यू आर एफ के, तो ये जो आर और यू की पोजीशन है ना, ये सेट करनी है और हमारा आंसर आ जाएगा, हमारा आंसर आ जाएगा। तो अब हमें बस ये देख लेते हैं, डी से हम माइनस नाइन करेंगे, डी से अगर हम माइनस नाइन करेंगे तो क्या आएगा, डी से हम माइनस नाइन करेंगे तो हमारा आ जाएगा चार से माइनस नाइन करेंगे, चार में से चार जाएंगे छब्बीस, छब्बीस में से पाँच जाएंगे तो क्या बचेगा इक्कीस, इक्कीस यानी कि यू। तो हमारा जो सेकंड लेटर है वो यू होना चाहिए, आर नहीं होना चाहिए। तो जिस ऑप्शन में सेकंड लेटर यू है यानी कि ऑप्शन बी में, वही करेक्ट हो जाएगा। पूरा कोड निकालने की जरूरत नहीं है, टाइम वेस्ट करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे चलने से पहले मैं आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, बार बार नहीं बताऊंगा। एक चैंपियन सीरीज नाम से सीरीज चल रही है हमारी, जिसमें हम आठ हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे प्रीवियस ईयर, ऐसे ही जैसे अभी हो रहे हैं यूट्यूब पे, ये हमारे ऐप पर होंगे, मैथ्स, रीजनिंग, जीके, हिंदी सभी के मिला के। और इसकी पूरी वैलिडिटी एक साल की है, टू नाइन्टी नाइन इसका प्राइस रखा गया है। इसमें आपको पीडीएफ भी मिलेगी, इसमें आपको यूट्यूब से अलग क्वेश्चन मिलेंगे, जो यहाँ पे यूट्यूब पे हो रहे हैं वो क्वेश्चन नहीं, यूट्यूब से अलग क्वेश्चन मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, और सिस्टमेटिक ढंग से चलेंगे दो हज़ार तेईस के, दो हज़ार बाईस के, दो हज़ार इक्कीस के, ऐसे पीछे चलते जाएंगे। और अभी दो हज़ार चौबीस में फिलहाल जो पेपर हो रहे हैं, जैसे ही इनकी आंसर की आएगी वो भी क्वेश्चन सॉल्व करके वहाँ पे अपलोड कर दिए जाएंगे। एक एक करके क्लासेस आ रही हैं, धीरे धीरे करके क्लासेस आ रही हैं, इकट्ठी आठ हज़ार क्वेश्चन आपको नहीं मिल रहे, धीरे धीरे करके चल रहे हैं। सारी डिटेल वहाँ पे इंट्रो वीडियो है और वहाँ पे आ, डेमो वीडियो भी है, वो आप लोग देख सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है आपका, चाहो तो कर सकते हो, नहीं तो यहाँ पे तो सीरीज चली रही है। चलिए फाइटर्स आगे बढ़ते हैं। Question number third, question number third हमारा है रॉन्ग टर्म हमें फाइंड करनी है। रॉन्ग टर्म हमें फाइंड करनी है तो मैं सबकी नंबरिंग यहाँ पे करता चलता हूँ। जे ओ ए यानी कि दस पंद्रह एक, फिर जी जे टी यानी कि सात दस और बीस, चार पाँच और तेरह, एक छब्बीस और पाँच, चौबीस इक्कीस और पच्चीस। तो दस से सात पर गए माइनस तीन, सात से चार पर गए माइनस तीन, चार से एक पर गए माइनस तीन और एक से चौबीस पे गए तो माइनस तीन। तो ये तो माइनस तीन माइनस तीन चल रहा है। पंद्रह से दस पे गए माइनस पाँच, दस से पाँच पे गए माइनस पाँच, पाँच से छब्बीस पे गए माइनस पाँच और छब्बीस से इक्कीस पे गए माइनस पाँच। यहाँ पे भी अभी तक सभी से सही चल रहा है। एक से माइनस छः पे गए, एक से माइनस छः, माइनस सात पे गए, एक से गया हमने माइनस कितना करा माइनस सात, बीस से सत्रह तेरह पे गए तो माइनस सात करा, तेरह से पाँच पर गए तो कितना करना पड़ा, आठ माइनस करना पड़ा। तेरह से पाँच, तेरह से अगर मैं सात माइनस करता तो यहाँ पे छः आना चाहिए था, यहाँ पे आया पाँच, तो ये कराया हमने माइनस आठ। हमारा माइनस सात माइनस सात चल रहा था और यहाँ पे माइनस आठ आ गया, तो इसलिए ये हमारा क्या है, रॉन्ग है। ये क्या है, रॉन्ग है। और रॉन्ग हमारा कौन सा है, ये एक दो तीन चार चौथा, यानी कि A Z E, A Z E option number C हमारा रॉन्ग टर्म है। Question number four, question number four बहुत प्यारा क्वेश्चन है। इसमें बोला गया है कि रन स्कोर्ड, एक तरीके से ना ये आपकी टीम फॉर्मेशन वाला क्वेश्चन होता है, या फिर यूं कहें कि एक पॉसिबिलिटी फाइंड करने वाला क्वेश्चन होता है। टीम फॉर्मेशन वाला तो एग्जैक्ट क्वेश्चन आगे सामने आएगा, पर ये पॉसिबिलिटी फाइंड करने वाला क्वेश्चन होता है। आपको इसमें एग्जैक्ट चीज़ें नहीं निकालनी होती, आपको सिर्फ ना कुछ कंडीशन दी गई होती हैं, वो कंडीशन आप लोगों को लिख लेनी है। जैसे मान लो तीन चार कंडीशन दी गई होंगी, तीन कंडीशन दी गई हैं, इन तीन कंडीशन को देखना है क्या पहले वाले में फुलफिल हो रही है, हो रही है तो उसे करो टिक, यहाँ पे हो रही है तो उसे करो टिक, यहाँ हो रही है तो करो टिक, जहाँ मान लो यहाँ नहीं हो रही है तो इसे कर दो रिजेक्ट। कंडीशंस फुलफिल हो रही है या नहीं है, आपको ये पूरी कंडीशन, ये जो फाइनल रिजल्ट है वो बनाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ कंडीशन नोट डाउन करो और ये जो चीज़ें हैं जो आपको स्टेटमेंट दी गई है उसमें चेक करो वो कंडीशन फुलफिल हो रही है तो ठीक है। जैसे इसको क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास कुछ कंडीशन दी गई है। बोला गया number of batsman who scored run less than C four, C four से जो लेस करा है, सी फोर से जिन्होंने लेस स्कोर करा है वो किसके बराबर है, same as number of who scored run more than C one, C one से जिसने ज्यादा स्कोर करा है, ये दोनों बराबर हैं। ये हमारी है पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या है, there are total three batsman whose runs are less than C one and more than C four, यानी कि सी वन और सी फोर के बीच में कितने लोग हैं, तीन लोग हैं। सी वन और सी फोर के बीच में तीन लोग हैं, ये कंडीशन भी हमारी नोट डाउन हो गई। Third condition, runs of C three are less than C four, C three के जो रन्स हैं वो सी फोर से कम हैं, ठीक है, सी थ्री के रन जो हैं वो सी फोर से कम हैं। चौथी कंडीशन क्या है, runs of C two are more than C one, C one के जो रन है वो सी टू से छोटे कम है, यानी कि सी टू के रन ज़्यादा हैं सी वन से। ये हमारी है चौथी कंडीशन, ये हमारी क्या है, चौथी कंडीशन है। हमने ये चारों कंडीशन नोट डाउन कर ली। अब एक एक करके चेक करते हैं कि क्या ये कंडीशंस फुलफिल हो रही है या नहीं हो रही है। सी फोर से कम रन, सी फोर से सी वन से ज़्यादा उतना ही होने चाहिए। सी फोर से पहला ऑप्शन देखो, पहले स्टेटमेंट देखो, सी फोर से कम कितने हैं, एक, सी वन से कितने ज़्यादा हैं, दो, तो पहली कंडीशन फुलफिल हो रही है।
यहाँ पे सी वन और सी फोर के बीच में कितने लोग हैं? तीन लोग होने चाहिए। यहाँ पे कितने हैं? एक, दो और तीन। ये वाली कंडीशन भी फुलफिल हो रही है। सी थ्री के रन सी फोर से कम होने चाहिए, सी थ्री के रन सी फोर से कम है तो ये कंडीशन भी फुलफिल हो रही है। सी टू के रन सी वन से ज़्यादा होने चाहिए, सी टू के रन सी वन से ज़्यादा है तो ये कंडीशन भी फुलफिल हो रही है। तो ये करेक्ट ऑर्डर सीक्वेंस हो सकता है। तो पहला है वो करेक्ट हो सकता है। अब सेकंड पे आ जाओ। सेकंड में वही बात कि सी फोर से कम कितने हैं, सी वन से ज़्यादा उतने ही होने चाहिए, ये बात कंडीशन फुलफिल हो गई। सी वन और सी फोर के बीच में तीन लोग होने चाहिए, ये कंडीशन भी फुलफिल हो गई। सी थ्री के जो स्कोर है वो सी फोर से कम होना चाहिए, ये कंडीशन भी फुलफिल हो गई। और सी टू का स्कोर सी वन से ज़्यादा होना चाहिए, ये कंडीशन भी फुलफिल हो गई। अब आप बोलोगे यहाँ पे इक्वल्स टू का साइन है, उससे कोई लेना देना नहीं है, आपका ऑप्शन जो स्टेटमेंट टू है वो भी सीक्वेंस बन रहा है। सी थ्री की अब सीक्वेंस थ्री की बात करें तो सी फोर से कम एक है, सी वन से ज़्यादा एक है, तो ये कंडीशन भी फुलफिल हो रही है। सी वन और सी फोर के बीच में तीन लोग हैं तो ये कंडीशन फुलफिल हो रही है। सी थ्री के रन सी फोर से कम है, ये कंडीशन हो रही है, और सी टू के रन सी वन से ज़्यादा है तो ये भी फुलफिल हो रही है। तो अब स्टेटमेंट यानी कि हमारा सीक्वेंस थ्री भी बनेगा। सीक्वेंस फोर पे आओ। सीक्वेंस फोर में क्या बोला गया था, पहले जो कंडीशन थी सी फोर से जितने कम है उतने ही सी वन से ज़्यादा होने चाहिए। देखो सी फोर से कम है एक, और यहाँ पे सी वन से ज़्यादा कोई भी नहीं है, तो पहली ही कंडीशन हमारी फॉलो नहीं हो रही, तो सीक्वेंस फोर नहीं हो सकता है। सीक्वेंस फोर नहीं हो सकता है, सिर्फ पहला, दूसरा और तीसरा सीक्वेंस बन सकता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी बनाएगा, जो करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें एक ऑड वन आउट फाइंड करना है। Teacher, school, fish aquarium, medicine dispensary, car, pitch. देखो टीचर कहाँ पाए जाएंगे? स्कूल में। फिश कहाँ पाए जाएंगे? एक्वेरियम में। मेडिसिन कहाँ मिलेंगी? डिस्पेंसरी में। कार, पिच, ये आपका ऑड वन आउट हो गया, तो सेलेक्ट करोगे आप ऑप्शन नंबर बी को। क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमें ऑड वन आउट फाइंड करना है। दस, छब्बीस, दो, सात, एक, चौबीस। दस में से सात तक जाना है तो माइनस तीन, छब्बीस से एक तक जाना है तो प्लस वन, और एक से चौबीस तक जाना, दो से चौबीस तक जाना है तो हमें करना पड़ेगा माइनस दो और माइनस चार, माइनस चार। तो ये क्या बना करना पड़ा, माइनस तीन प्लस वन और माइनस चार, माइनस तीन प्लस वन माइनस चार। यहाँ पे आ जाएंगे हम बारह, अट्ठारह और छब्बीस, ये आपका नौ, नौ और इक्कीस। बारह से नौ माइनस तीन करना पड़ा, यहाँ पे हो रहा है माइनस तीन। अट्ठारह से नौ प्लस वन तो नहीं हो रहा, यहाँ पे अट्ठारह से नौ प्लस वन नहीं हो रहा, यहाँ तो माइनस नाइन हो रहा है। चलो देख लेंगे। छब्बीस से इक्कीस तक जाना है तो ये आपका माइनस फाइव हो रहा है, माइनस क्या हो रहा है, फाइव हो रहा है। पंद्रह से तेरह, पंद्रह तेरह और पाँच, बारह चौदह और एक, पंद्रह से बारह तक गए तो ये हुआ माइनस तीन, तेरह से चौदह तक हुआ तो हुआ प्लस वन, और पाँच से एक तक हुआ तो माइनस हुआ चार। यहाँ पे देखो ये वाले जो फॉर्मेट था वो यहाँ पे भी फॉलो हो रहा है, तो हमारा ऑड वन आउट क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी ही होगा। क्यों? क्योंकि अगर दो जगह फॉर्मेट सेम फॉलो हो रहा है और तीसरे में डिफरेंट है तो वही ऑड वन आउट होगा। हंड्रेड एंड वन परसेंट तीसरे में भी सेम यही फॉर्मेट फॉलो हो रहा होगा, चाहे तो आप चेक कर लीजिए, ऑप्शन बी आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, फंक्शन का कोड हमें दे रखा है, फंक्शन का हमें कोड दिया गया है N E Z Q B S A B, यानी छः इक्कीस चौदह तीन बीस नौ पंद्रह और चौदह, चौदह पाँच छब्बीस सत्रह दो उन्नीस एक और दो। आप लोग ध्यान से देखेंगे यहाँ पे तो कुछ पैटर्न बनता हुआ नहीं दिखेगा। तो कब जब भी ऐसा हो ना कुछ पैटर्न बनता ना दिखे तो आप लोग ना ग्रुप बना लो, आठ है ये चार चार के ग्रुप बना लो। अब यहाँ से छः से चौदह तक जाने की कोशिश करो, क्या तो रिवर्स में जाओ या फिर सीधे जाओ। छः से चौदह पे जाओगे तो आपको क्या करना पड़ा, प्लस आठ करना पड़ा। इक्कीस से पाँच तक जाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, प्लस दस, इक्कीस प्लस पाँच छब्बीस, छब्बीस में पाँच जोड़ोगे तो पाँच आएगा, तो ये क्या करना पड़ा आपको, प्लस दस करना पड़ा। चौदह से छब्बीस तक प्लस बारह करना पड़ा और तेरह से सत्रह तक आपको प्लस चौदह करना पड़ा। इक्कीस से दो तक, बीस से दो तक प्लस आठ करोगे, नौ से उन्नीस तक प्लस दस करोगे, पंद्रह से एक तक प्लस बारह करोगे और चौदह से दो तक प्लस चौदह करोगे। तो आठ दस बारह चौदह फिर रिपीट होगा, आठ दस बारह चौदह। तो आपको नवंबर का कोड निकालना है, तो फटाफट आ जाइए, नवंबर का कोड निकालेंगे। तो हमारा क्या था, आठ दस बारह चौदह, फिर से आठ दस बारह चौदह, ये आपका पैटर्न बनेगा। नवंबर का अब हम कोड निकालना है N O V E M B E R, यानी चौदह पंद्रह बाईस पाँच तेरह दो पाँच अट्ठारह। आप लोगों को भी इसी स्पीड से याद होने चाहिए। आप लोग नवंबर लिखने की बजाय डायरेक्ट चौदह पंद्रह बाईस पाँच तेरह दो पाँच अठारह ऐसे लिखोगे तभी बात बनेगी, तभी कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाएंगे। अब हमें देखना है कि अगर आज चौदह में हम आठ जोड़ेंगे, चौदह में आठ जोड़ेंगे तो बाईस आ जाएगा, बाईस का मतलब है वी, तो सभी में वी है, ठीक है, एक बात का ध्यान रखो, एक बात का ध्यान क्या रखो, V Y V Y V F V Y V H S Y V. अगर हम तीसरा अल्फ़ाबेट फाइंड कर देंगे ना, तीसरा अल्फ़ाबेट फाइंड कर देंगे तो आंसर आ जाएगा, क्योंकि तीसरा अल्फ़ाबेट हर ऑप्शन में अलग अलग है। H S Y E, H S Y F है, ठीक है। तीसरा अल्फ़ाबेट यानी कि वी हमारा है, यहाँ पे हमें जोड़ना है बारह जोड़ना है। अगर हम इसमें चार जोड़ते हैं तो आ जाता है छब्बीस, और आठ जोड़ेंगे तो आएगा हमारा आठ, यानी कि यहाँ पे आएगा हमारा एच। तो जिस ऑप्शन में थर्ड अल्फ़ाबेट क्या है, एच है, वही आपका आंसर करेक्ट होगा। पूरा कोड निकालने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप लोगों को। आप अगर अपनी दिल की तसल्ली के लिए निकालना चाहें तो निकाल के देख लीजिए, ऑप्शन वन ही आएगा, पर आपको स्मार्ट अप्रोच दिखाना है, पूरा कोड नहीं निकालना है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर एट, व्हीकल बस। बस क्या है, एक व्हीकल है, यानी कि जो सेकंड वर्ड है वो पहले, पहली जो है कैटेगरी है, और बस क्या है उसका एक पार्ट है। स्टेशनरी कैटेगरी है, पेंसिल उसका पार्ट है। चेयर कैटेगरी नहीं है, फर्नीचर उसका पार्ट। अगर फर्नीचर पहले होता फिर चेयर होता तो बात बन जाती। पेन ब्लू, पेन एक कैटेगरी है और ब्लू हो सकता है, पर यहाँ पे ऐसे ब्लू पेन लिखना चाहिए था। ये बात ना थोड़ी वेग हो जाएगी कि पेन एक कैटेगरी है और ब्लू, ब्लू कुछ तो ब्लू तो अगर एक पेन को तो नहीं कह सकते ना, ब्लू तो आ, कलर है, तो ये थोड़ा सा वेग है, ये एग्जैक्ट नहीं मिल रहा व्हीकल और बस वाले से। लिजर्ड रेप्टाइल, रेप्टाइल एक कैटेगरी है, लिजर्ड उसका पार्ट है, तो रेप्टाइल को भी पहले होना चाहिए था। हमसे पूछा गया था सेम क्या है, सेलेक्ट द रिलेटेड वर्ड, तो रिलेटेड क्या आ गया हमारा ऑप्शन ए, कि स्टेशनरी एक पूरी कैटेगरी है और पेंसिल उसका पार्ट है। जिस तरीके से व्हीकल एक पूरी कैटेगरी होती है, बस उसका पार्ट होती है। Question number nine, question number nine हमारा है टीम फॉर्मेशन का क्वेश्चन। टीम फॉर्मेशन बहुत प्यारी होती है, जिसमें पांच लड़कों को सेलेक्ट करना है नौ लड़कों में से, बेचारे चार लड़के जो सेलेक्ट नहीं हो पाएंगे। हमें बोला गया है कि कुछ कंडीशन है, अगेन आपको सिर्फ कुछ कंडीशन नोट डाउन करनी है और इसमें देखना है कि वो कंडीशन फुलफिल हो रही है या नहीं हो रही है, बस सीधी सीधी बात है। B two and B three have to be selected together. B two और बी थ्री को साथ में सेलेक्ट होना है। अगर एक सेलेक्ट हुआ तो दूसरा भी सेलेक्ट होगा। वो बात नहीं होती भाई तू करेगा, हाँ करूंगा, चल मैं भी करूंगा। तो ये बात है कि अगर एक सेलेक्ट होगा ना तो सेलेक्टर्स को दूसरे को सेलेक्ट करना ही पड़ेगा। तो बी टू सेलेक्ट होगा तो बी थ्री भी अपने आप सेलेक्ट हो जाएगा। बी टू सेलेक्ट हुआ तो बी थ्री भी अपने आप सेलेक्ट हो जाएगा। B eight should not be selected B one. अब बी एट और बी वन के बीच में है दुश्मनी, दोनों में से कोई एक हुआ तो दूसरा सेलेक्ट नहीं होगा। Only two even numbered boys can be selected. Even number वाले बॉय ही सिर्फ दो सेलेक्ट हो सकते हैं। ये हमारी तीसरी कंडीशन है, ये हमारी दूसरी थी और ये हमारी पहली कंडीशन थी। B four and B one, ठीक है, बी फोर और बी वन ये दोनों साथ सेलेक्ट होने चाहिए।
अगर बी वन को सिलेक्ट कर लिया गया, यहाँ मान लो बी वन दोनों में सिलेक्टेड है, बी वन को सिलेक्ट कर लिया गया है तो क्या टीम बनेगी? तो पहली कंडीशन बी टू और बी थ्री साथ होने चाहिए। तो देखो बी टू आ गया है तो बी थ्री है। अगर जरूरी नहीं है बी टू आना चाहिए, अगर बी टू आया तो बी थ्री होगा ही होगा। तो पहले वाले जो टीम बनाई थी उसमें बी टू था तो बी थ्री आएगा ही आएगा। तो पहली कंडीशन हमारी फॉलो हो रही है। बी एट या फिर बी वन में से कोई है, बी वन है तो यहाँ पे बी एट है, नहीं है, ये वाली कंडीशन भी फॉलो हो गई। ई वन सिर्फ दो लड़के होने चाहिए, तो हमारे पास सिर्फ दो ही लड़के हैं, बी टू और बी फोर, दो लड़के ई वन वाले हैं, वो सिलेक्टेड है, बिल्कुल सही बात है। अगर हमारा बी फोर सिलेक्टेड है या फिर बी वन सिलेक्टेड है, बी वन तो ऑलरेडी है ही, बी वन है तो बी फोर होना ही होना चाहिए, तो बी वन था तो बी फोर होना ही चाहिए था। तो पहली टीम भाई बना सकती हो, जो कंडीशन हमें दी गई थी उस हिसाब से पहली टीम बन सकती है, ठीक है। दूसरी टीम, दूसरी टीम आ जाओ, पहला ये वाला ही देख लो भाई, बी वन तो सिलेक्टेड था ही ना, क्योंकि बोला गया कि बी वन तो ऑलरेडी सिलेक्टेड है, अगर बी वन है तो बी फोर होना ही चाहिए। इस पूरी टीम में बी फोर नहीं दिख रहा, करण का अर्जुन छुट गया है, तो करण ना जिएगा ना अर्जुन जिएगा, ना ये टीम सेलेक्ट हो पाएगी, सिर्फ पहली टीम सेलेक्ट हो पाएगी, only one option B correct हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, ये हमारा कोडिंग डिकोडिंग ही कहेंगे इसे, कि बाइक को पिंक बोला जाता है, पिंक को बोला जाता है बॉटल, बॉटल को बोला जाता है जीरो, जीरो को बोला जाता है ग्रे और ग्रे को बोला जाता है कीज। ठीक है, अब आपसे एक सिंपल क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन क्या है कि पानी स्टोर किस में करा जाता है? आपके दिमाग में क्या आएगा? बॉटल। पर कोड के हिसाब से पानी किस में स्टोर करेंगे? बॉटल में। पर बॉटल को बोला क्या जाता है? बॉटल को बोला जाएगा यहाँ पे जीरो, तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। In certain code language A N V I L, A N V I L, इसका कोड हो जाएगा, नंबरिंग हो जाएगी एक, चौदह, बाईस, नौ, बारह। तो आप एक और चौदह को जोड़ लोगे प्लस, इसमें सब को जोड़ते हुए चलो, बाईस और नौ को जोड़ दोगे तो हो जाएगा आपका इकतीस, प्लस में बारह, दो, तीन और आठ, एक, तीन, चार, चार और एक, पाँच, अट्ठावन। अट्ठावन है, पर आप लोगों को 63 इसका कोड दिया गया है, तो अट्ठावन में हमने पाँच जोड़ा तो 63 आ गया। सेम कोड हम क्या करेंगे, सी ओ एल आई सी में लगा देंगे, सी ओ एल आई सी में हम लगा देंगे। आप चाहो तो सऊदी को भी चेक करके देख सकते हो, पर मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ सी ओ एल आई सी, यानी कि सी ओ एल आई सी तीन, पंद्रह, बारह, नौ और तीन। अब इन्हें जोड़ लो, बारह और पंद्रह और पंद्रह हो जाएंगे ये तीस, और ये हो जाएगा आपका बारह, ये हो जाएगा बयालीस। बयालीस में आप लोग जोड़ोगे पाँच तो आपका आंसर आ जाएगा forty seven, option C correct हो जाएगा। Question number twelve, no B is R, कोई भी बी आर नहीं है।
नो एस इज आर, कोई भी एस आर नहीं है। ऑल एस आर बी, क्या सारे के सारे एस बी हैं? नहीं। Some R are not B, कुछ आर बी नहीं है। जब बी और आर के बीच में कांटा ही लग गया है, सारे के सारे बी आर नहीं आ सकते और कोई भी आर बी नहीं जा सकता, तो कुछ आर बी होएगा ही नहीं। ये बात बिल्कुल सही है, ये बात क्या है, बिल्कुल सही है। तो सिर्फ और सिर्फ only conclusion second follows, option number C correct हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, साइक्लोन का कोड दिया गया है E N O L C Y C. देखो उल्टा चलो, E N O L C Y C उल्टे में चला गया है, रिवर्स चला गया है। तो डिसीज का कोड क्या हो जाएगा, E S A E S I D, E S A E S I D, E S A E S I D, option number B आपका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन सिलोजिज्म का क्वेश्चन है, सम रेड आर येलो, कुछ रेड येलो हैं। ऑल ग्रीन आर रेड, सारे के सारे ग्रीन रेड हैं, तो रेड के अंदर हमें बनाना होगा एक ग्रीन, तो हम बना देंगे ग्रीन को यहाँ पे, ये हो गया हमारा ग्रीन। हमसे बोला गया सम येलो आर ग्रीन, कुछ येलो क्या ग्रीन है? नहीं भाई, येलो और ग्रीन के बीच में तो कोई इंटरसेक्शन नहीं दिख रहा है हमें, तो ये रॉन्ग हो गया। ऑल येलो आर ग्रीन, सारे के सारे येलो ग्रीन है। अब ना तो कुछ येलो ग्रीन है ना सारे येलो ग्रीन है, तो हमारा ये भी रॉन्ग हो गया। तो नाइदर कंक्लूजन फॉलोज हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, हमें नेक्स्ट मिसिंग टर्म फाइंड करनी है। नेक्स्ट मिसिंग टर्म फाइंड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सभी की नंबरिंग करनी पड़ेगी, और नंबरिंग करना मुझे तो बहुत बढ़िया लगता है, आ, आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग दे देते हैं होमवर्क में। होमवर्क करके आप लोग इसका आंसर बताना, जिसका भी आंसर सही होगा उसे मैं लाइक करके बता दूंगा कि आंसर सही है। अगर किसी का रॉन्ग होगा तो कमेंट करके बोल दूंगा कि आपने कुछ गलती करी है। तो प्लीज़ वीडियो के एंड तक, आ, वीडियो के एंड तक जब आप पूरा सॉल्व कर लोगे तो इसको आंसर जरूर करना। आगे बढ़ो। J is father of R, J जो है वो फादर हैं किसके, आर के। C is wife of L, ठीक है इसे अभी छोड़ो। P is brother of R, P जो है वो ब्रदर है किसका, आर का। एंड एल बोथ, यानी कि आर का, आर किसका भाई है, पी किसका भाई है, आर का और एल का, तो इनका एक और भाई या फिर बहन कौन होगा, एल होगा। K is mother in law of C, पर स्टार्टिंग में आओ, C is wife of L, ये बात आ गई है अब हमारी कि वाइफ है यानी कि ये फीमेल है और ये इनके हस्बैंड कौन है, सी है। K is mother in law of C, यानी कि सी की मदर इन लॉ कौन है, यानी कि उनकी वाइफ की माताजी, उनकी वाइफ की माताजी। एल के फादर कौन है, जे, तो इनकी माताजी कौन है, के हैं, तो के और जे क्या होंगे, हस्बैंड एंड वाइफ होंगे। के और जे क्या होंगे, husband and wife. If D is only son of L, D is only son of L, D बेटे हैं, then which of the following statement is correct. Correct बतानी है। K is mother of R, K जो है वो आर की मदर है, जी बिल्कुल। देखो अगर जे आर के पिता हैं तो के जे की वाइफ है, तो ये आर की क्या हुई, माता जी हुई, ये करेक्ट है। R is daughter of J, R is daughter of J, J का ना हमें जेंडर नहीं पता, ये मेल भी हो सकता है, ये फीमेल भी हो सकता है, यानी कि बेटा भी हो सकता है, बेटी भी हो सकता है, तो हमें जेंडर नहीं पता, इसलिए हमें इसने रॉन्ग कर दिया। Are is aunt of D, हमें जब जेंडर ही नहीं पता तो आंट है या अंकल है ये भी नहीं बता सकते हम। C is sister of R, C जो है सिस्टर नहीं भाई, सी तो ब्रदर इन लॉ ऑफ है ना आर के, आर के ब्रदर इन लॉ है, आर की जो बहन है एल उनके पति हैं तो ब्रदर इन लॉ है, तो ये भी गलत हो गया। हमसे पूछा गया था कौन सी स्टेटमेंट सही है, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 17, हिंदी वाले साथी पूरा क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 17 में बोला गया है कि पांच लोग हैं जिन्हें कुछ पेन पसंद है और कुछ बॉटल पसंद है। ठीक है, पांच लोग हैं, ये पजल है आप लोगों की। मैं कलर चेंज कर लेता हूं, ए बी सी डी और ई, ये पांच लोग हैं और इन्हें पेन पसंद है और बॉटल पसंद है, तो ये डबल वेरिएबल वाली पजल है आप लोगों की। यहाँ पे बोला गया है कि किसी भी दो इंसानों को सेम बॉटल और सेम पेन नहीं पसंद हो सकते, ठीक बात है। सी के पास पी फाइव है, सी के पास क्या है, पी फाइव है, यानी कि पेन फाइव है, बट उसके पास बॉटल बी फोर और थ्री नहीं हो सकती, बी फोर और बी थ्री नहीं हो सकती। One who have P two also have B five, जिसके पास पी टू होगा उसके पास बॉटल फाइव होगी, जिसके पास पेन नंबर टू होगा उसके पास बॉटल नंबर फाइव होगी। ई के पास बी वन है और पी वन है, ई के पास पेन भी वन है और बॉटल नंबर भी वन है, ठीक है। बी के पास ई वन नंबर पेन नहीं है, बी के पास यहाँ पे ई वन नंबर पेन नहीं हो सकता, यानी कि ना तो पी टू हो सकता ना पी फोर हो सकता है, ई वन नंबर का पेन नहीं हो सकता है यहाँ पे बी के पास। डी के पास बी फाइव है, डी के पास बी फाइव है। अब देखो कौन सी स्टेटमेंट सही है। पहले तो इसको पूरे को अरेंजमेंट जो पूरी पजल है उसे पूरा सॉल्व करना होगा। हमें ये ध्यान रखना है कि जिसके पास पी टू हो सकता है उसके पास ही बी फाइव होगा, तो जहां पे बी फाइव है उसके जस्ट साइड में हम पी टू लिख देंगे।
पी टू लिख देंगे तो ये वाली कंडीशन हमारी पूरी हो गई। अब यहाँ पे देखो बी के पास ना तो पी टू हो सकता है ना P four, P four P two तो ऑलरेडी कहीं पे बिठाया जा चुका है, यानी कि किसी को पसंद है पेन टू। यहाँ पे पी फोर नहीं आ सकता तो इसका मतलब पी फोर यहाँ पे आएगा क्योंकि एक ही पोजीशन बचती है पी फोर के लिए, और यहाँ बच जाएगी पी थ्री, यहाँ बच जाएगी पी थ्री। हमारे पास पी फाइव में यहाँ पे बी फोर यानी कि जो सी है उसके पास ना तो आ, बॉटल फोर हो सकती है ना ही बॉटल थ्री हो सकती है। बॉटल फाइव और बॉटल वन ऑलरेडी बिठाई जा चुकी हैं, ऑलरेडी अरेंज कर करी जा चुकी हैं। बी फोर और बी थ्री नहीं आ, आ सकती, तो बचा क्या यहाँ पे? यहाँ पे बचा बॉटल टू, तो बॉटल टू यहाँ पे आ जाएगी। अब हमें ये नहीं पता कि बी फोर किसे पसंद है, बी थ्री किसे पसंद है, तो यहाँ पे क्या तो बी फोर हो सकता है या बी थ्री भी हो सकता है, या फिर यहाँ बी थ्री हो सकता है और बी फोर हो सकता है। ये ऑप्शन है, आइदर केस हो सकता है, ठीक है, ये आइदर वाला केस हो सकता है। तो इस तरीके से हमारी पूरी पजल अरेंज हो गई है, हमने पजल तो क्रिएट सॉल्व कर ली। अब क्वेश्चन पे आ जाओ। क्वेश्चन बोला गया है कि which of the following statement is not correct. क्या बोला गया है? Is not correct. B have pen P three, B के पास पी थ्री पेन है, ये तो करेक्ट है भाई। डी के पास पी टू है, डी के पास पी टू है, ये भी करेक्ट है। B can have bottle three, can का मतलब पॉसिबिलिटी, बी के पास बॉटल थ्री हो सकती है, जी बिल्कुल बी के पास बॉटल थ्री हो सकती है। पर ऑप्शन डी में बोला है A can not have B bottle B four, क्यों भाई? दोनों पॉसिबिलिटी है ना, बी फोर भी हो सकती है, बी थ्री भी हो सकती है, तो can not वाली चीज तो नहीं होनी चाहिए। ये वाली स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, तो आप सेलेक्ट करोगे ऑप्शन डी को। क्वेश्चन नंबर 18 आप लोगों के सामने है, lawyer, court, garage, car, hospital patient, dispensary, medicine. Again यहाँ पे हमारी जो ऑड वन आउट वाला है वो पहले वाला ऑड वन आउट था ना, उसी के मिलता जुलता है कि गैराज में क्या मिलेगा कार, हॉस्पिटल में क्या मिलेगा पेशेंट, डिस्पेंसरी में क्या मिलेगी मेडिसिन, बट कोर्ट में क्या मिलेगा लॉयर। तो ये उल्टा लिखा हुआ है, तो ऑप्शन ए ही आपका odd pair, odd word pair होगा। Question number 19, a series is given, यहाँ पे रॉन्ग हमें फाइंड करनी है, तो हम फिर से नंबरिंग करेंगे 10 20 14 24 20 2 22 6 26 10। 10 से 14 पे गए प्लस चार, 14 से 20 पे गए प्लस छः हो गया ये। अगर मान लो 6 से फिर 22 पे जा, बाईस, बीस से 22 पे जा रहे हैं तो प्लस दो करना पड़ रहा है। मैं मान लो यहाँ पे मैं प्लस फोर ही करता तो ये कितना होता अट्ठारह, अट्ठारह से 22 पे जाते तो प्लस फोर और 22 से 26 पे जाते तो प्लस फोर, तो यानी कि जो ये 20 है ना ये रॉन्ग है, ये क्या है रॉन्ग है।
यानी कि टी बी, ये आपका रॉन्ग वर्ड है, रॉन्ग टर्म है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। Question number twenty, question number twenty में आपको सेलेक्ट करना है वर्ड पेयर। तो देखो G T D W A Z W D, ये क्या है, ये क्या है? जी टी रोड और ड्यू, माउंटेन ड्यू और आज़ाद और ड्यू, माउंटेन ड्यू। ये क्या, ये क्या याद करे थे हमने? ये हमने करे थे अपोजिट लेटर्स याद कि जी टी रोड यानी कि जी का अपोजिट टी होता है, डी का अपोजिट डब्ल्यू होता है, ए का अपोजिट जेड होता है, डी का अपोजिट डब्ल्यू होता है। तो यहाँ पे अपोजिट अल्फ़ाबेट्स चल रहे हैं, जिस ऑप्शन में आपके अपोजिट अल्फ़ाबेट्स होंगे वो आपका करेक्ट होगा। तो ऑप्शन नंबर ए को चेक करते हैं, टी का अपोजिट जी होता है बिल्कुल, आर का अपोजिट आई होता है, पी का अपोजिट के होता है और एन का अपोजिट एम होता है। तो ऑप्शन नंबर ए ही हमारे अपोजिट लेटर वाले मिल गया। तो 20 क्वेश्चन हमारे यहाँ पे सॉल्व हो गए। उम्मीद करता हूँ कि आपको सभी के सभी 20 क्वेश्चन सॉल्व करने में कोई भी परेशानी नहीं हुई होगी। जिस क्वेश्चन में परेशानी हुई होगी उसमें मेरा एक्सप्लेनेशन देख के आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई क्वेश्चन, कोई डाउट रह जाता है तो आप लोग कमेंट करके कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। साथ ही साथ PlusMinus का यूट्यूब चैनल के साथ हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी है। टेलीग्राम ग्रुप पे आप लोग हमें मैसेज करके बात कर सकते हो। कोई डाउट है, क्वेरी है तो वहाँ फटाक से क्वेश्चन की पिक, पिक कीजिए, भेजी। हजारों, दस हज़ार से ज़्यादा बच्चे हैं वहाँ पे जो एक दूसरे की मदद करने को तैयार रहते हैं। वो डिस्कशन ग्रुप है, वहाँ पे आप क्वेश्चन भेजोगे आपको कुछ देर में आंसर उसका किसी ना किसी के थ्रू मिल जाएगा। तो उस कम्युनिटी को ज्वाइन करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो और अपने डाउट्स रिजॉल्व करो, पढ़ाई करो, मेहनत करो। फिर मुलाकात होगी कल वाली क्लास में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। जय हिंद, नमस्ते।